जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 19 जनवरी 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट डेली के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। हमारी डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आपने ज़रूर देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जो कि रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी अपकमिंग स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। तो जल्दी से जल्दी हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंडियन Army डे कब मनाया जाता है? तो इंडियन Army डे जो है ये पूरे देश भर में मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वर्तमान की अगर मैं बात करूँ कि Army के चीफ कौन हैं, तो उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवाने। और 2020 से ही हमारी एक Army की नई सीट भी बनाई गई है, जिसका नाम रखा गया है सीडीएस। तो सीडीएस का मतलब है जो तीनों सेनाओं के मुखिया हैं। पहले जो तीनों सेनाओं के मुखिया होते थे वो थे राष्ट्रपति। अब जो है तीनों सेनाओं का जो हेड है वो एक सीट बनाई गई है, एक पोस्ट बनाई गई है, जिसका नाम रखा गया है सीडीएस। और सीडीएस हैं हमारे बिपिन रावत। नेक्स्ट वन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में हवाई टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जहां के मुख्यमंत्री जी ने हाल ही में हवाई टैक्सी सेवा का शुभारंभ किया है? तो उस राज्य का नाम है हरियाणा और हरियाणा की राजधानी है हमारी चंडीगढ़। नेक्स्ट वन है, यूएसए ने किस देश को आतंकवाद के राज्य के प्रायोजक के रूप में फिर से नामित किया है? तो एक बार फिर से यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने क्यूबा, जो हमारा एक देश है, उसको एक बार फिर से आतंकवाद के राज्य के प्रायोजक के रूप में फिर से उन्होंने उसके ऊपर इशारा किया है। तो इसका क्यूबा जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन है, किस राज्य ने स्वच्छ बिंद सागर क्लीन सॉरी स्वच्छ बिंदु सागर क्लीन बिंदु सागर पहल की शुरुआत की है? तो एक नई पहल स्टार्ट की गई है ओडिशा की सरकार के द्वारा, उसका नाम रखा गया है क्लीन बिंदु सागर। नेक्स्ट वन है, महिला क्रिकेटर सोफी डिवाइन ने टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक बनाया है, वे किस देश की हैं? तो सोफी डिवाइन जो हैं, जिन्होंने टी ट्वेंटी में सबसे फास्टेस्ट हंड्रेड बनाया है, सबसे तेज शतक बनाया है, सेंचुरी बनाई है, तो ये संबंध रखती हैं न्यूजीलैंड की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनेगा। नेक्स्ट वन है, किस देश के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली भारत की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर आए हैं?
सो नेपाल के जो विदेश मंत्री हैं वो आए हैं भारत की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे भारत के विदेश मंत्री की तो उनका नाम है एस जयशंकर। नेक्स्ट वन है, फिंच रेटिंग ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो फिंच रेटिंग के अनुसार जो है, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है 2021, उसमें भारत की जीडीपी जो है वो हमारी हो सकती है minus seven point sorry seven point five percent. Important question है आपके लिए। नेक्स्ट वन है, भारत की नई विदेश व्यापार नीति ज़ीरो पॉइंट वन अप्रैल सॉरी एक अप्रैल 2021 से कितने वर्षों के लिए लागू होगी? तो ये टोटल जो लागू की गई है एक नई नीति, ये लागू की जाएगी पाँच वर्षों के लिए। नेक्स्ट वन है, इस बार की गणतंत्र दिवस परेड में किस देश की सैन्य टुकड़ी भाग लेगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 26 जनवरी को भारत में गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा और यहाँ पे जो है वो बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी जो है वो भाग लेगी। मैं आपको बता दूं, इस बार जो है हमारे गणतंत्र दिवस में कोई भी चीफ गेस्ट मौजूद नहीं होगा, मतलब कि विदेश का कोई भी चीफ गेस्ट यहाँ पे मौजूद नहीं होगा। पहले जो थे जो बाइडन को जो है वो निमंत्रण किया गया था, लेकिन उन्होंने वहाँ पे कोरोना के कारण सारी की सारी अपनी यात्राएं जो हैं वो रद्द कर दी हैं। तो जो बाइडन जो हैं वो 26 जनवरी जो हमारे भारतवर्ष का गणतंत्र दिवस है वहाँ पे वो हिस्सा नहीं लेंगे। उसके बाद सूफी के राष्ट्रपति जी को भी निमंत्रण किया गया था, तो उन वो भी जो हैं वो गणतंत्र दिवस में हिस्सा नहीं ले सकते। तो इस बार ऐसा पहली बार हुआ है कि हमारे गणतंत्र दिवस में भारत जो बाहर के विदेश के जो हमारे गेस्ट हैं वो मौजूद नहीं होंगे। तो इस बार जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी जो है वो हमारे गणतंत्र दिवस में भाग लेगी। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने 2021 में अपने नए प्रमुख रॉकेट एच थ्री को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो जैक्सा के द्वारा जो है वो 2021 तक अपना एक नया रॉकेट एच थ्री को लॉन्च करने की घोषणा की गई है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में एचपी पुलिस के नोट्स, साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टडी मटेरियल और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो जल्दी से जल्दी आप हमारा एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।